लोकसभा चुनाव 2024 में वोटरों को जगानी के मकसद से अगामी 22 मार्च को फुड फेस्टिवल का आयोजन होगा। यह आयोजन हजारी बाग के करजन ग्राउंड में होगा। इसमें हजारी बाग के वोटर शामिल हो सकते हैं। हजारिबाग की डीसी नैंसी सहाई नी कहा कि फुड फेस्टिबल में कई तरह के स्टॉल लगाए जाएंगे, वहीं वोटरों को जागरुक भी किया जाएगा, वोटर मोबाइल के माध्यम से एंट्री ले सकते हैं, वहीं जो वोटर नहीं है उन्हें 500 रुपए सुल्क के लिए हम लोग जिले में कई प्रकार की स्वीप अक्टिविटीज कर रहे हैं, जिसके माध्यम से हम यहां के सभी मद्दाताओं से ये अपील कर रहे हैं कि वो आने वाले लोगसभा चनाव में, जो कि हमारे जिले में 20 मई 2024 को निर्धारित है, मद्दान दिवस, पोल्डे उस दिन जरूर अपना मध डाले, इसी क्रम में हम लोगों ने 22 मार्च को करजन ग्राउं में एक एलेक्शन फूट फेस्टिवल का आयोजन किया है, जो की स्वीप सेल के माध्यम से किया जा रहा है, इस फूट फेस्टिवल के माध्यम से हम बहुत सारे अक्टिविटीज, बहुत सारे गेम्स वगरा ओगनाईज कर रहे हैं, फूट स्टॉल्स लगा रहे हैं, और इसका थीम एलेक्शन इन इंडिया है, उद्देश ही ये है कि हम लोगों को जादा से जादा मोटिवेट कर सकें, उन्हें अपील कर सकें कि आने वाले निर्वाचन में जरूर अपन मत डालें, और इसमें हम लोगों ने राजस्तर के भी जो हमारे मुखे निर्वाचन पदादिकारी है, श्रीके रवी सर, वो भी इसमें उपस्तित उन्होंने अपनी सहमती दी है कि वो आएंगे, जो और भी हमारे एडिशनल सी ओस हैं, उनके द्वारा भी सहमती दी गई है आने के लिए, आपके मादिया से हम हजारी बाग जिले के सभी वासियों से अनुरोद करते हैं कि जरूर इसका पार्ट बने और बहुत सारी अच्छे इवेंट्स प्लैंड है, इंडियन आइडिल फेम की जो सिंगर है, शालिनी दूबे वो भी इसकारेकरम में शेकत कर रहे कोहराम लाइफ के लिए हजारी बाग से ब्यूरोचीप सुनिल साहू की रिपोर्ट